आप सभी का स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में मैंने आप सभी को जो पीडीएफ दिया था टेलीग्राम पे, आई थिंक वो आप सभी ने पढ़ लिया होगा या पढ़ रहे होंगे, अच्छे से आप सभी पढ़ लें। अभी मेरी बात को समझे, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि भैया जब एमसीसी का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो क्या हमें डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना पड़ेगा क्या? तो इसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। शुरू करते हैं, आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए फ्रेंड, जैसे NEET का रजिस्ट्रेशन हुआ था तो कुछ डॉक्यूमेंट फेज फर्स्ट में आपको अपलोड करना पड़ा था, लेकिन एमसीसी का जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा उसमें डॉक्यूमेंट आपको कोई भी अपलोड नहीं करना है। हाँ, एक बात ध्यान से, जब आप सभी एमसीसी का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो एनटीए को जो आपने इंफॉर्मेशन दिया है सेम इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करना है। कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि एनटीए फॉर्म फिलअप किया उस समय कैटेगरी कुछ और होता है और एमसीसी में फिलअप कुछ और करते हैं, ऐसा गलती नहीं करना है। और हाँ, एक बात मैं आप सभी को और बता दूं फ्रेंड कि जब आपका ऑनलाइन अलॉटमेंट किया जाएगा, चाहे राउंड फर्स्ट का हो, राउंड सेकंड का हो या कोई भी राउंड हो, जब जो कॉलेज अलॉटमेंट किया जाएगा, अलॉटमेंट के बाद आपको प्रॉपर एक टाइम दिया जाएगा। उस टाइम के पहले उस कॉलेज में विजिट करके अपना डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करा लेना होगा और एडमिशन आपको ले लेना होगा। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, अगर सपोज करें कि फर्स्ट राउंड में आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ है और आप चाहते हैं एडमिशन भी ले लेना और उसको अपग्रेड करना, तो एक बात ध्यान से, आप जब कॉलेज में एडमिशन लेने जाएंगे, डॉक्यूमेंट वहीं पे कॉलेज में आपको वेरिफिकेशन होगा और वहीं पे उनको आपको बोलना होगा कि हमें अपग्रेडिंग में डालना है। ये बात ध्यान से। खैर, इसके बारे में इंफॉर्मेशन मैं आपको उस समय दूंगा जब अलॉटमेंट होगा उसके पहले। अभी आपको बता दिया कि एमसीसी के समय में रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। सब डॉक्यूमेंट आपको कॉलेज अलॉटमेंट के बाद जब एडमिशन लेने कॉलेज में जाते हैं उस पर्टिकुलर कॉलेज में, वहीं पे वेरिफिकेशन कराना होगा। कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगेगा उसका एक वीडियो मैंने बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।